अभी हम Camera Components के बारे में बात करेंगे, यानी कि कैमरा का क्या-क्या पार्ट्स होता है। सबसे पहला पार्ट, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है लेंस, जो कैमरा के सामने लगता है। जो लेंस है उसको कैमरा का आंख समझा जाता है। जो भी आपका क्वालिटी होगा आपका लेंस का, उसके हिसाब से आपका जो पिक्चर क्वालिटी है उस हिसाब से आपको मिलेगी। उसके अलावा जो लेंस का Focal Length होगा उसके हिसाब से आप पिक्चर को Zoom इन Zoom आउट कर सकते हैं। अगला की कंपोनेंट जो है उसको सेंसर कहते हैं, यानी कि जो पिक्चर्स जो हमारा लेंस के थ्रू जो, जो लाइट हमारे सब्जेक्ट के ऊपर जो टच होकर जो कैमरा के अंदर आता है लेंस के थ्रू, उसको जो जहां पे पड़ता है उसको सेंसर कहते हैं। और वो जो सेंसर है वो सारा जो इमेज डेटा रिकॉर्ड जो करता है वो पार्ट है सेंसर। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि जो कैमरा का जो हार्ट है वो सेंसर है, क्योंकि जो भी डेटा जो लेंस देता है वो डेटा जो है वो सेंसर पे छपती है, और जो सेंसर है इस इमेज को और इस डेटा को प्रोसेस कर कर आगे कैमरा का जो कंप्यूटर है उसके अंदर को भेजती है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट कहा जाता है। तीसरा कंपोनेंट को कहते हैं शटर। शटर यानी कि क्या होता है, हमारा जो दुकान के सामने या फिर ऑफिस के सामने एक जिसको हम खींचते हैं नीचे, उसको शटर कहते हैं। लेंस के पीछे और सेंसर के आगे एक शटर होता है जो ओपन और क्लोज होता है। वो जितना देर तक क्लोज या ओपन होता है उसके हिसाब से लाइट जो है वो सेंसर पे पड़ती है। तो शटर जो है वो भी एक की कंपोनेंट है कैमरा का। चौथा जो कंपोनेंट है उसको Aperture कहते हैं, और ये जो Aperture है ये जो लेंस का पार्ट है, और लेंस के पीछे एक, एक होल सा होता है जिसको हम बड़ा या छोटा कर सकते हैं, इसको हम Aperture कहेंगे। Aperture के बारे में डिटेल में हम आगे समझेंगे, तो फिलहाल के लिए हम ये समझेंगे कि लेंस के पीछे एक होल है जिसके थ्रू लाइट कैमरा के अंदर जाता है। ये भी काफी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है कैमरा का। अब हम आते हैं कैमरा मोड्स में, यानी कि कैमरा क्या-क्या मोड में हम डाल के चला सकते हैं, इसको कहते हैं कैमरा मोड। जैसे आपका कार है, कार के अंदर होता है मोड, अलग-अलग मोड होता है, जैसे नॉर्मल मोड होता है, फिर स्पोर्ट्स मोड होता है जहां पे आपको तेज जाना हो तो स्पोर्ट्स मोड में आप डालते हैं और कार चलाते हैं। तो उसी तरह कैमरा के अंदर भी अलग-अलग मोड्स होता है और उस मोड्स के बारे में अभी हम बात करेंगे। ऑटो मोड, ऑटो मोड का मतलब है ऑटोमेटिक मोड, यानी कि आपको कुछ नहीं करना है, आपने अपना कैमरा ऑन किया और जो भी आपका जो सेटिंग है वो कैमरा डिसाइड करेगा, आपका Shutter Speed, Aperture, सब कुछ जो है वो कैमरा डिसाइड करेगा, उसको कहता है ऑटो मोड। दूसरा मोड है उसको कहता है मैनुअल मोड। मैनुअल मोड वो मोड होता है जिसके अंदर हम कैमरा का सेटिंग को चेंज करेंगे, यानी कि हम डिसाइड करेंगे कि Aperture क्या होगा, Shutter Speed क्या होगा, ISO क्या होगा, ये सारे जो पॉइंट्स है और फैक्टर्स है ये हम डिसाइड करेंगे, द फोटोग्राफर डिसाइड्स। इसको कहता है मैनुअल मोड। मोड्स के अंदर हम अभी सिर्फ मैनुअल मोड और ऑटोमेटिक मोड, यही दो मोड बात करेंगे।
इसके बाद जब हमारा स्पेशल लेसन होगा मोड्स के ऊपर तो हम सारे मोड्स को आगे समझेंगे, जैसे कि प्रोग्राम मोड क्या होता है, Aperture प्रायोरिटी मोड क्या होता है, शटर प्रायोरिटी मोड क्या होता है। ये सारे चीजें हम बाद में डिस्कस करेंगे, क्योंकि सबसे पहले हम ये भी सीखेंगे कि Aperture क्या होता है एग्जैक्टली और Shutter Speed क्या होता है। जब तक हम इसके बारे में मालूम नहीं करेंगे उस, उस Aperture प्रायोरिटी और शटर प्रायोरिटी के बारे में बात करने का कोई मतलब नहीं बनता। इसलिए हम ये जो चीज है ये अगला टॉपिक्स में हम आगे डिस्कस करेंगे। अब हम बेसिक एक्सेसरीज के बारे में बात करेंगे। जो कैमरा का जो Accessorie मार्केट है बहुत बड़ा है, तो हम पूरा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन जो बेसिक एक्सेसरीज जो कैमरा के साथ होता है हमेशा एक होता है फ्लैश गन। फ्लैश गन होता है एक एक्सटर्नल लाइट सोर्स, यानी कि कुछ जगह पे जहां पे हमको लाइट की जरूरत पड़ेगा वहां पे हम फ्लैश गन यूज करेंगे हमारा सब्जेक्ट को लाइट अप करने के लिए। बहुत सारा फ्लैश गन्स होता है, एक तो होता है on camera mounted flash gun, उसके अलावा होता है एक्सटर्नल लाइट्स होता है, उसके बारे में हम अभी बात नहीं करेंगे। ट्राइपॉड, ट्राइपॉड यानी कि वो गैजेट है जिसके ऊपर कैमरा को हम रखते हैं, उसको हम स्टैंड भी कहते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, जिसके ऊपर हम कैमरा फिक्स करते हैं ताकि हमारा इमेज जब हम निकालते हैं, जब हम फोटो खींचते हैं तो हमारा पिक्च-, हमारा कैमरा हिले नहीं और हमारा इमेज जो है वो अच्छा क्लियर और क्रिस्प आए। Basically it's a stability equipment. Lens filters, lens के सामने कई सारे फिल्टर्स लगते हैं जिससे कि हमको you know हम लाइट को, हमारा लाइट को मॉडिफाई कर सकते हैं। उसके अलावा बहुत सारे अलग-अलग एप्लीकेशंस वाले फिल्टर्स मार्केट में अवेलेबल हैं। सबसे कॉमनली यूज फिल्टर है यूवी फिल्टर, जो कैमरा के सामने लगता है ताकि जो अल्ट्रावायलेट रेज जो है वो कैमरा के सेंसर में आने, आने से रोकने के लिए हम यूवी फिल्टर्स यूज करते हैं। यूवी फिल्टर इसलिए भी यूज करते हैं ताकि वो हमारा कैमरा का जो लेंस का मेन ग्लास एलिमेंट है उसको हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। यूवी के अलावा एनडी फिल्टर्स यूज होता है, आजकल बहुत सारा वीडियोस और फोटोज में यूज होता है। वो इसलिए होता है कि ताकि हमारा जो लाइट है जो कैमरा के अंदर आता है उसको हम कट करें, यानी कि ब्राइट सनलाइट जहां पे होता है और ब्राइट लाइट जहां पे कुछ जगह पे जहां पे होता है वहां पे भी हम शूट कर सकते हैं एनडी फिल्टर लगा के, ताकि और हमारा जो इमेज है वो बर्न ना हो, इसीलिए हम एनडी फिल्टर यूज करते हैं। डिटेल में अगर एनडी फिल्टर के बारे में जाएंगे तो बहुत लंबा सब्जेक्ट है, क्योंकि एनडी फिल्टर्स जो होता है वो Photography में एज वेल एज वीडियो में यूज होता है, सिनेमा इंडस्ट्री में होता है। तो अलग-अलग नंबर्स के एनडी फिल्टर्स आते हैं, जैसे कि 3, 6, 9, फिर पोलराइजर फिल्टर होता है। ये सारे फिल्टर्स के बारे में एक अलग सा लेसन बनता है, तो हम उसके बारे में डिटेल में अभी नहीं जाएंगे। तो कैमरास और एक्सेसरीज के बारे में जो लेसन है वो यहाँ पे खत्म होता है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक बटन दबाइए, और अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया तो डिसलाइक बटन को 2 बार दबाइए, और हमारा जो ये चैनल है इसको सब्सक्राइब करने को मत भूलिएगा। Thank you very much, until next time, good bye.